हेलो ऑल, मैं हूं मोहम्मद हनीफ। आप सबका फिर से स्वागत है इस नए प्लेलिस्ट में जहां पर हम डील कर रहे हैं हार्डवेयर डिस्क्रिप्शन लैंग्वेज यूज़ करते हुए डिजिटल सिस्टम डिज़ाइन लैब का। आज हम सेकेंड एक्सपेरिमेंट डील करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि हम डेटा फ्लो स्टाइल में हाफ एडर को कैसे डिफाइन करते हैं वेरिलॉग एच डी एल लैंग्वेज में। ठीक है, तो सबसे पहले हमें ये, ये सर्किट डायग्राम है Halfadder circuit का। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर टू इनपुट्स ये रिसीव इनपुट्स ले रहा है ए एंड बी, और इस डिजिटल circuit के लिए आपको एक सम और एक कैरी आउट भी आउटपुट होगा। ठीक है, तो शुरू करते हैं। आ, सबसे पहले हमें एक फ़ाइल क्रिएट करना होगा जहां पर हम Verilog Code इम्प्लीमेंटेशन के लिए लिखने के लिए आ, तो सेलेक्ट करें कि ऐड क्रिएट डिज़ाइन सोर्स और नेक्स्ट, और यहाँ पर आप एक क्रिएट फाइल कर दीजिए और फाइल का नाम हाफ एडर। ठीक है, फिर से हमने फिनिश, और यहाँ पर आपको इनपुट्स एंड आउटपुट्स मेंशन करने होंगे। ठीक है, अगर नहीं करेगा भी तो चलेगा आपको, तो ओके। तो यहाँ पर आपको इनपुट्स एंड आउटपुट्स को मेंशन करना, right, input A and B और आउटपुट होगा सम और कैरी, राइट। ठीक है, यहाँ पर जैसे आपने टू इनपुट्स लिए हैं ए एंड बी, और आपके पास दो आउटपुट्स हो गए सम कैरी। ठीक है, अगर आपके पास दो इनपुट्स हो गए तो टू पावर एन कॉम्बिनेशंस का आपको इनपुट इनपुट कॉम्बिनेशंस बनेंगे। यहाँ पर टू इनपुट्स यानी टोटल आपके पास चार इनपुट कॉम्बिनेशन होंगे। जैसे ज़ीरो ज़ीरो एक कॉम्बिनेशन होगा, zero one one zero one one. ठीक है, अब आ, हम एडिशन करेंगे। हाफ एडर माने ये विदाउट कैरी से ऐड करता है। ठीक है, अब ज़ीरो प्लस ज़ीरो आपका सम होगा ज़ीरो और कैरी होगा zero, zero plus one sum is zero, carry zero, one plus zero sum one होगा और कैरी ज़ीरो, वन प्लस वन, यहाँ पर डेसिमल में अगर हम वन प्लस वन करेंगे तो आपको रिज़ल्ट टू मिलेगा। ठीक है, वही ये आप टू डेसिमल में है, इसे अगर आप बाइनरी में कन्वर्ट करोगे तो आपका बाइनरी इक्विवेलेंट वन ज़ीरो हो जाएगा। तो वन ज़ीरो ये आपका यूनिट्स प्लेस में होगा और ये आपको कैरी जनरेट कर देगा। तो इसीलिए यहाँ पर आपको ज़ीरो सम ज़ीरो होगा और कैरी वन। अब हम कभी भी अगर Dataflow में लिखना चाह रहे हैं तो इसका रिप्रेजेंटेशन हम बुलियन इक्वेशन के आधार पर करेंगे, ठीक है ना, बुलियन इक्वेशन। तो अब ये Halfadder का बुलियन इक्वेशन अगर बनाते हैं हम तो पहले सम के लिए पीओएस बनाएँगे, जैसे प्रोडक्ट ऑफ सम्स। तो आपका वन यहाँ पर एक, यहाँ एक वन है, इस इनपुट का कॉम्बिनेशन है आपके पास ए बार और बी, और दूसरा होगा सम ए और बी बार। अगर इसको सॉल्व करोगे तो ये आपका एक्स आर है, ठीक है। और सिमिलरली हमें कैरी का बुलियन इक्वेशन लिखना है तो सिर्फ बुलियन कैरी में सिर्फ ये इनपुट कॉम्बिनेशन है आपके पास, इसका मतलब ए एंड बी। और सम के लिए आपको चाहिए एक्सॉर गेट और कैरी के लिए आपको चाहिए एंड गेट, ठीक है। तो हम अभी प्रोग्राम में यही मेंशन करेंगे। और Dataflow में हम कभी भी हो असाइन कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं। असाइन सम, जैसे हमने देखा था, इसे यहाँ पर एक्सॉर गेट चाहिए, एक्सॉर बी। वैसे ही हमें कैरी का भी बना देना होगा ए एंड बी, राइट। अभी इसको सेव कर देंगे। आप यहाँ पर एक देख सकोगे कि मैंने पिछले प्रोजेक्ट में ही अभी एक नया फाइल क्रिएट किया है Halfadder के नाम से, लेकिन यहाँ पर आप देखोगे तो ये आपका टॉप हायरार्की डिफाइन कर रहा है। तो अगर आप रन आरटीएल एनालिसिस करते हो स्कीमेटिक देखने के लिए तो आपको ये गेट्स का स्कीमेटिक दिखाएगा। तो इसीलिए आपको पहले ये आपका आ, इसे टॉप मॉड्यूल बनाना होगा। सिंपली आप जस्ट राइट क्लिक कीजिए और set as top module select कर लीजिए। तो अभी Halfadder आपका टॉप मॉड्यूल बन गया और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये अपडेट भी हो रहा है, ठीक है। अब ये सेलेक्ट करके आप आरटीएल एनालिसिस में स्कीमेटिक रन कर दीजिए।
तो आपको ये प्रोग्राम जहाँ पर हमने Halfadder को डिफाइन किया है उसका स्कीमेटिक आपको मिल जाएगा। ये रहा Halfadder का स्कीमेटिक। यहाँ पर आप देख सकते हो कि ए एंड बी हमने डिफाइन किया था इनपुट के तौर पे और कैरी और सम हमने डिफाइन किया था, और सम एक्सॉर का ऑपरेशन दिखा रहा है और कैरी का ऑपरेशन एंड दिखा रहा है, ठीक है। और इसके बाद हमें इसे सिमुलेट करने के लिए एक Testbench का प्रोग्राम लिखना होगा। तो यहाँ से हम सिमुलेशन में जाएंगे और Halfadder पर राइट क्लिक करके आप एक ऐड सोर्स कर दोगे, ठीक है। और ये आपका सिमुलेशन सोर्स होगा। तो यहाँ पर फाइल क्रिएट कर दीजिए और half adder underscore T B, right, ठीक है। अब यहाँ पर हमने पिछली बार भी देखा था, जितने भी इनपुट्स हो गए आपके वो पूरे यहाँ पर वायर में बदल जाएंगे, ठीक है, सॉरी रेज में बदल जाएंगे, रेज ए रेज बी और वायर होगा सम और वायर होगा कैरी, ठीक है। और फिर से हमें Testbench जब भी आप लिख रहे हो तो आपको इंस्टेंशिएट करना होगा। तो हमें क्या, कौन सा फाइल इंस्टेंशिएट करना होगा, Halfadder, ठीक है। तो Halfadder, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए कि आप, आ, आपको सेम जो भी आपने नाम फाइल इम्प्लीमेंटेशन में लिखा था वही नाम यहाँ पर लिखना होगा। और फिर से आपको यूनिट अंडर टेस्ट कर देंगे और ये यहाँ पर आप डॉट ए, ठीक है, डॉट बी और डॉट सम डॉट कैरी, ठीक है, ये बन गया। और यहाँ पर आप initial begin A is equals to zero, B is equals to zero और ये हमें हैश हंड्रेड तक चाहिए, ठीक है। और हम मैं इसी को कॉपी कर लूँगा तीन वक्त, ओके।
और ये हो गया ज़ीरो वन, ठीक है। और यहाँ पर हमने इसे एंड कर देंगे और यहाँ पर डॉलर मॉनिटर डॉलर मॉनिटर इस्तेमाल करेंगे जिसमें ए होगा बाइनरी में, B is equals to B binary और हमें चाहिए सम कैरी भी बाइनरी, ठीक है। और यहाँ पर हम टाइम भी डिस्प्ले करेंगे। टाइम एक काम करेंगे, हम शुरू में दे देंगे इसे, ठीक है। टाइम यहाँ पर दे देंगे और ये डेसिमल में डिस्प्ले करें, ठीक है। और यहाँ पर आपको होगा डॉलर टाइम और ए कामा कैरी, ओके, ठीक है। अब इसे सेव करते हैं। जैसे ही हमने सेव करें आ, करें तो ये इसमें मिल जाएगा, ठीक है। अब ये वाला सेलेक्ट करो और सिमुलेशन में रन बिहेवियर सिमुलेशन। ये क्या है, ये गेट्स का दिखा रहा है, ओके। हम्म, तो एक छोटी सी गलती हो गई यहाँ पर। हम्म, यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये टॉप हायरार्की गेट्स को दिखा रहा है, तो ये भी हमें चेंज करना होगा। सेट एज टॉप मॉडल कर देंगे Halfadder को। अभी आप इसे सेलेक्ट कीजिए, फिर से अब ये रन सिमुलेशन कर दीजिए। आप आप देख सकते हो ए एंड बी सम और कैरी जनरेट हो गया, ठीक है। हाँ, zero zero sum zero carry zero, अब ज़ीरो वन सम वन, ठीक है, वन ज़ीरो में सम वन कैरी ज़ीरो और वन वन में आपका कैरी वन। और इसी तरह आपको कंसोल में भी देखो यहाँ पर आपका ये डिस्प्ले कर दिया है, ठीक है।
अभी आप एक काम कीजिए, आप लोग फुल एडर का circuit Verilog में आप डिफाइन कीजिए, ठीक है। आप प्रैक्टिस करोगे तो ही आप कुछ सीख पाओगे, ठीक है। आ, आप सबका धन्यवाद और अगले वीडियो में हम आ, दूसरा नया वीडियो बनाएंगे। इस बार हम स्ट्रक्चरल स्टाइल में प्रोग्रामिंग करेंगे, ठीक है। Thank you.